यस my dear friends, सबसे पहले तो आप लोगों को बहुत बहुत बधाई, क्योंकि आप लोगों के सहयोग और प्यार से आपका चैनल मोनेटाइज हो गया है। आइए एक स्पेशल क्लास में आज हम लेते हैं। ये क्लास केवल और केवल इंग्लिश टीचर्स के लिए है, those who are interested in teaching profession, जिन्हें ये लगता है कि टीचिंग प्रोफेशन इंग्लिश का उनको सबसे अच्छा लगता है, लेकिन इंग्लिश पढ़ाने में उन्हें परेशानी होती है। और दूसरा एक और कारण है, वो कारण क्या है पता है? जब हम लोग कहीं इंटरव्यू के लिए जाते हैं ना, जब वहां हमको जो परेशानियां फेस करनी पड़ती हैं उसके आधार पर ही वो इंस्टीट्यूशन वाले हमारी सैलरी फिक्स कर देते हैं। That means जब हमारी कुछ कमियां होती हैं तो वो हमें कम सैलरी देते हैं, और यदि हम लोगों के अंदर पावर होती है तो फिर सैलरी जो आप मांगते हैं वो मिलती है। इस क्लास में आज आप जो सीखेंगे, इंग्लिश की कुछ ऐसी बारीकियों को सीखेंगे जिसके कारण आप अपने आप को अपनी लाइफ में एक बड़े गर्व के साथ समाज में प्रस्तुत कर सके और आपको इस कल्याणकारी कार्य से बहुत कुछ बेनिफिट मिल सके। तो वो कैसे मिलेगा, इस क्लास में हम शुरू करते हैं। ये क्लास केवल इंग्लिश टीचर्स के लिए ये तो है ही है, लेकिन जिन्हें इंग्लिश बहुत अच्छी तरह से आती है वो भी इस क्लास को देखें, क्योंकि इसमें ऐसा खास क्या है जो इंग्लिश टीचर्स के लिए क्लास हम आपके लिए लेकर के आए हैं। सबसे पहले my dear, आप लोगों को जो प्रॉब्लम आती है वो कहां से आती है? वो आप लोगों को आती है, मैंने जैसा कि देखा है स्कूल्स में, मैंने काफी इंटरव्यू वगैरह कंडक्ट किए हैं। जब हम टीचर से पूछते हैं कि आपका कौन सा पार्ट स्ट्रॉन्ग है, तो मेनली कहते हैं ग्रामर, तो यहीं से लेते हैं। सबसे पहले हम ये वर्ड लेते हैं ग्रामर। अब इस वर्ड को लेकर के ही काफी क्वेश्चंस तैयार किए जा सकते हैं। सबसे पहले तो ये है कि आप लोगों को डिफाइन करना आता है ग्रामर क्या होता है। सेकंड क्वेश्चन, मैंने बहुत लोगों को देखा है ग्रामर में ई आर, स्कूल्स में भी यही पढ़ाया जा रहा है। बहुत बच्चे आते हैं, मैं उन्हें पूछता हूं, देखता हूं, तो मुझे बड़ा सरप्राइज होता है जब वो लोग ग्रामर की स्पेलिंग में ई आर का यूज करते हैं, और जब मैं उनसे पूछता हूं तो वो पता है क्या कहते हैं? वो ये कहते हैं कि सर हमने तो अभी तक यही पढ़ा है। इस क्लास को देखने के बाद, शॉर्ट क्लास है, आप लोगों को ये पता लग जाएगा कि आप लोगों के अंदर कमियां कहां रह जाती हैं, आप अपने आप को टॉप लेवल पे क्यों नहीं ला पाते हो, और ऐसी क्या क्वेरीज होती हैं जिनके कारण आपके अंदर जो डर बना रहता है, आप इंटरव्यू वगैरह में अपने आप को ढंग से प्रेजेंट नहीं कर पाते हो। तो ये वर्ड है, हम इसी को डिफाइन करेंगे। इसमें हम क्या लेंगे, ये वर्ड हमारा है ग्राम। तो ये ना इंग्लिश में एक वर्ड था ग्राम। अब जो ये वर्ड है ग्राम हमारा, इसका मीनिंग क्या होता है? इसका मीनिंग होता है टू वे।
हिंदी में ले लेते हैं, that means नाप तोल करना, नाप तोल करना। एक यूनिट है ना किलोग्राम, आपने देखा है, हाँ बस वहीं से है ये। That means जब हम किसी चीज की नाप तोल करते हैं तो वहां आपको पता है किलोग्राम में भी होता है, लीटर में भी होता है, मीटर में भी होता है। यहां ये उसी यूनिट से लिया गया है जो लिखा है ग्राम। तो ग्राम जो वर्ड है हमारा, ये इसका ओरिजिन यहां से है, ये आपको पता चला। अब नेक्स्ट आता है कि जो इसकी स्पेल में ई आर क्यों नहीं आता, ऐसा क्या कारण है इसमें ए आर लगता है। इसका भी बहुत सिंपल लॉजिक है। सबसे पहले तो आप, यदि आपको आता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में जाकर के बताएं और लिखें, नहीं तो मैं आपको बताता हूं। सबसे पहले प्रॉब्लम ये आती है, यहां डबल एम आता है। क्या आपको पता है ग्रामर में डबल एम क्यों आता है? ये बहुत सिंपल क्वेश्चन है और जो इंग्लिश टीचर्स है ना, उन्हें ये विद लॉजिक आना चाहिए। तो आज की इस क्लास में मैं केवल यही लेता हूं, आप लोगों को अच्छा लगेगा, आप लोगों की रिक्वायरमेंट होगी, आप लोग चाहेंगे तो आगे मैं इसी क्लास को कंटिन्यू रखूंगा और आप लोगों को ऐसे इंग्लिश के फैक्ट्स बताता रहूंगा। आइए, तो जैसे हमने लिखा जी आर ए एम, तो इसमें ना हमें, आप लोगों ने क्लस्टर्स सीखे हैं क्या? नहीं, कोई बात नहीं। क्लस्टर्स जानते हैं? नहीं। जब सीखे नहीं तो जानते कहां से हैं? जी हमारा क्या है? कॉन्सोनेंट, ये आप लोगों को अच्छी तरह से पता है। इसके अलावा आता है हमारा आर, ये क्या है हमारा? कॉन्सोनेंट, ये भी आपको अच्छी तरह से आता है। इतना तो हमें आ ही जाता है, इतना तो हम सभी जानते हैं कि हमारा कॉन्सोनेंट कौन सा है और वाउल कौन सा है। देखिए, इसे आप लोग जो वॉवल बोल के पढ़ाते हो ना क्लासेस में, बस यही कारण होता है जो हम लोग एक प्रॉपर वे से सैलरी को नहीं उठा पाते। इसे वॉवल नहीं, इसे बोलते हैं वाउल। मैं इसका ट्रांसक्रिप्शन आपको देता हूं। ये क्या है हमारा? Vowel, vowel. That means we को भी हमें ठीक तरह से बोलना आना चाहिए। इस क्लास में मैं आपकी प्रत्येक उन चीजों को लेकर चलूंगा जहां आपको आपके प्रोनाउंसिएशन में प्रॉब्लम आती है, आप लोगों को जो लॉजिक्स नहीं पता होता। ये बहुत लॉजिकल, बहुत ही इंफॉर्मेटिव क्लास है, इसे ध्यान से समझें। वाउल आपको पढ़ना आ गया, इसको आपसे वोवल कहना बंद कीजिए। इसके अलावा लेते हैं, अब आपको ये पता चल गया जी आर, जी क्या है हमारा? कॉन्सोनेंट, are क्या है हमारा? Again consonant. अब आता है ए, तो इसको आप ए पढ़ाते हो। जब हम लोग ए पढ़ाते हैं तो हमें ऐसी ही सैलरी मिलेगी, हम ऐसा ही इनकम सोर्स अपना जो है उसको ऐसे ही, that means हम काम चलाऊ सरकार के रूप में ही काम कर सकते हैं। हम लोगों को आगे अधिक सफलता नहीं मिलती। ए क्या है हमारा? ए नहीं, इसको बोलते हैं ए। क्या बोलते हैं इसको? ए।
जी क्या है हमारा? कॉन्सोनेंट। Are क्या है हमारा? कॉन्सोनेंट। ए क्या है हमारा? वाउल। अगेन फाइनल क्या है हमारा? एम। ये क्या है हमारा? अगेन कॉन्सोनेंट। ये हमारा फिर कॉन्सोनेंट आ गया। ये आपको बहुत अच्छी तरह से आता है। इसमें आपको जो नया मिला है वो सिर्फ ये मिला है, आप लोग ना अभी जी को ढंग से नहीं प्रोनाउंस कर पाते हो, आर को भी ढंग से प्रोनाउंस नहीं कर पाते हो। लॉजिक, क्योंकि हम लोगों को यही नहीं पता जो हमारा जी है ये कौन सा कॉन्सोनेंट है, आर है ये कौन सा कॉन्सोनेंट है। इसके लिए हम लोगों को जो पढ़ना पड़ता है वो लैंग्वेज की साइंस को पढ़ना पड़ता है। लेकिन इतना समय कहां है, चलो आप यहीं से सीखिए। अब आता है इसके, ये तो आपको बहुत अच्छी तरह से आते हैं। जब हम किसी वर्ड में पीछे कुछ जोड़ते हैं उसे आप लोग क्या बोलते हो? सफिक्स। और जब हम किसी को पहले जोड़ते हैं उसे क्या बोलते हो? प्रीफिक्स। वेरी गुड। तो इसको हम जब आगे बढ़ाएंगे जी आर ए एम, इसके बाद में जो हमने जोड़ा ए आर, ए आर क्या है हमारा? ए आर है हमारा सफिक्स। और ये कैसा सफिक्स है? ये नाउन मेकर है, इससे नाउन बनता है। नाउन कैसे बनता है वो मैं आगे बताऊंगा, क्योंकि क्लास बड़ी हो रही है, इसे समाप्त करता हूं यहीं जल्दी से। तो मैंने लिया, जब हमारा स्ट्रक्चर कैसा हो, consonant plus vowel plus consonant. अब आप कहेंगे सर इसमें तो डबल कॉन्सोनेंट है, तो इतना तो आप टीचर से समझ सकते हैं। इसको हम जब लेंगे consonant plus vowel plus consonant, उसमें जब हम ऐड करेंगे, और ऐड क्या करेंगे, कोई ऐसा सफिक्स ऐड करेंगे जो हमारा वाउल से शुरू हो, तो वहां पर हम्म, सज्जनों जो हमारा फाइनल कॉन्सोनेंट होता है ना वो डबल हो जाता है। तो इसको स्पेल कैसे करेंगे? G R A M M A R, grammar. आप लोगों को कैसा पता चला? फर्स्ट टाइम आप लोग सीख रहे हो, यूट्यूब पर बिल्कुल न्यू है, अभी शुरुआत है। अब आप लोगों का प्यार जब हमें मिलेगा तो इसको बहुत आगे तक ले जाना है। देखते रहें, अपने सुझाव मुझ तक भेजते रहें। यदि आपने पहले से सीखा हुआ है तो भी अवश्य बताएं। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you very much.